Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर फाइव राजस्थान में व्यापार। तो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, राजस्थान का जीके जहां भी पूछा जाएगा तो geography में आपको ये चैप्टर पढ़ना जरूरी है। तो लास्ट वीडियो में ही मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, जिसमें मैंने पूछा था कि इनमें से कौन सी खरीफ की फसल है। तो देखिए उज्जवल राव ने बिल्कुल सही आंसर दिया, ज्वार उसका सही आंसर था, राजकुमारी ने भी बहुत सही आंसर दिया है। तो ये रेगुलर बच्चे हैं जो कि बहुत ध्यान से पढ़ते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है वह आंसर देने वाले थे मनीषा यादव, मनीषा यादव ने भी अच्छे से दिया है, टीनू दामर ने उन्होंने भी दिया है, दिलीप कुमार ने भी, प्रतीक का जो है इन्होंने, शायद मैं इनका नाम सही से पढ़ रही हूँ, सुशीला खारा इन्होंने भी सही दिया है, और दैरवार सिंह जो है इन्होंने भी बहुत अच्छे से आंसर दिया है। तो वेरी गुड, आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ते हो। इनमें से ही जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो देखिए आंसर सही देने का मतलब ये है कि कई बार क्या होता है इसी तरीके से क्वेश्चन पूछने वाले आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो रेगुलर जो है वो पढ़ाई करते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राजस्थान के आर्थिक विकास में कृषि के साथ साथ उद्योग एवं व्यापार का भी महत्वपूर्ण स्थान है। यानी आर्थिक विकास में कृषि का तो इम्पोर्टेंट रोल है ही, उसके साथ साथ उद्योग और व्यापार ये भी अहम रोल निभाते हैं। हमारे राज्य में इन उद्योगों की स्थिति एवं औद्योगिक उत्पादों के आयात निर्यात से संबंधित जानकारी आप इस अध्याय में पढ़ेंगे। कृषि आधारित उद्योग, कृषि पर आधारित जो उद्योग हैं वो कौन-कौन से होते हैं? अधिकांश उद्योग कृषि पर आधारित होते हैं। इन उद्योगों को दो श्रेणी में विभक्त किया जाता है, वृहद उद्योग जिन्हें हम बड़े उद्योग कहते हैं, और लघु एवं कुटीर उद्योग। तो इम्पोर्टेंट है कि इन उद्योगों को हम दो भागों में बांटते हैं जो कि कृषि पर आधारित होते हैं। कृषि आधारित वृहद उद्योग या बड़े उद्योग। राजस्थान में कृषि आधारित बड़े उद्योगों में मुख्यतः सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग या शक्कर उद्योग सम्मिलित हैं, ठीक है। तो सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग और शक्कर उद्योग ये किसमें आएंगे? कृषि आधारित बड़े उद्योगों में आएंगे। सूती वस्त्र उद्योग राजस्थान का प्राचीनतम परंपरागत संगठित सर्वाधिक रोजगार देने वाला सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग है। तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में पूछी जाती है कि सबसे प्राचीन उद्योग जो कि कृषि पर आधारित है, जो सबसे ज्यादा रोजगार देता है और जो कैसा है? कृषि पर आधारित उद्योग है। कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग। इसके लिए कपास की खेती की जाती है। जब कपास पक जाते हैं तो उसे बीज से अलग कर रोए निकाल लिए जाते हैं। रुई की छोटी छोटी गुच्छी बनाकर चरखे पर काती जाती है, जिससे सूत के धागे प्राप्त होते हैं। इन धागों को रंग कर ताने बनाए जाते हैं, फिर ताने को खड्डी पर चढ़ाकर कपड़ा बनाया जाता है। बड़े उद्योगों में इसका उत्पादन मशीनों से बड़े स्तर पर किया जाता है। तो ये प्रक्रिया है कि कपास की खेती से लेकर और सूती वस्त्र बनाने तक की, ठीक है। तो याद रखना है कि सूती वस्त्र उद्योग एक तो आ रहा है आपका कृषि आधारित बड़े उद्योगों में सबसे पुराना है और सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला उद्योग है। राजस्थान में पहली सूती वस्त्र mill the Krishna mills limited की स्थापना ब्यावर में वर्ष 1889 में की गई, ठीक है। ब्यावर, भीलवाड़ा, जयपुर, किशनगढ़, पाली, हनुमानगढ़, कोटा, गंगानगर, विजयनगर आदि में सूती वस्त्र की मिलें स्थापित हैं। वर्तमान में भीलवाड़ा को क्या कहते हैं? वस्त्र नगरी के नाम से जाना जाता है। तो राजस्थान में पहली सूती मिल जो वस्त्र मिल है वो कौन सी रही? द कृष्णा मिल्स लिमिटेड, जिसकी स्थापना ब्यावर में की गई अठारह सौ नवासी ईस्वी में। दूसरा बड़ा कृषि आधारित उद्योग है चीनी। अब सूती वस्त्र के बाद कौन सा उद्योग आता है? चीनी उद्योग। अधिकांश चीनी मिलें गन्ना उत्पादन क्षेत्रों के पास स्थापित की जाती हैं। तो गन्ना उत्पादन क्षेत्रों के पास ही चीनी मिल होगी, गन्ना से ही चीनी बनती है, जिससे कच्चा माल उपलब्ध होने में एक तो टाइम भी कम लगेगा और धन भी बच जाएगा। इन मिलों में गन्ने के रस द्वारा बृहत स्तर पर शक्कर निर्माण का कार्य किया जाता है। चलिए नेक्स्ट है कृषि आधारित लघु एवं कुटीर उद्योग, जो कि कैसे होते हैं? छोटे होते हैं। राज्य में कृषि आधारित लघु उद्योग मुख्यतः कौन से हैं? तेल, गुड़, खांडसारी और दाल उद्योग। खाद्य तेल के कारखाने जो हैं वह जयपुर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, श्री गंगानगर, कोटा, बूंदी, अजमेर और पाली जिले में है। किसके? खाद्य तेल के कारखाने। और याद रखना है कि खाद्य तेल जो है वह लघु उद्योग की श्रेणी में आएगा। यहाँ पर्याप्त मात्रा में तिलहन का उत्पादन होता है। राजस्थान खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड राज्य में खादी के साथ अन्य कुटीर उद्योगों के प्रबंधन का कार्य भी करता है। इनमें सूती, खादी, खादी सिल्क, घानी तेल, गुड़, खांडसारी, शहद आदि से संबंधित उद्योग कृषि आधारित है। ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार प्रदान करने तथा लोगों की आर्थिक स्थिति में सुधार करने हेतु इन उद्योगों को बढ़ावा देना बहुत आवश्यक है एवं सरकार इसके लिए निरंतर प्रयास कर रही है।
नेक्स्ट है आयात या निर्यात। तो कोई चीज जब मंगाई जाती है तो उसे आयात कहते हैं, और जब कोई चीज का उत्पादन ज्यादा हो जाता है तो हम दूसरी जगह उसका क्या करते हैं, निर्यात करते हैं। प्रत्येक वस्तु का उत्पादन एक विशेष भौगोलिक और पर्यावरण परिस्थिति में होता है। तो कोई भी वस्तु वहां उत्पादित हो, होगी, वहां उत्पादित होती है जहां उसके लिए वह पर्यावरण परिस्थिति हो, भौगोलिक हो, जलवायु हो, जल की व्यवस्था हो, ठीक है, टेम्परेचर हो। इसके उत्पादन हेतु विशेष प्राकृतिक संसाधनों, अन्य संसाधनों व कई बार विशेष तकनीक की भी आवश्यकता होती है, जो हर राज्य के पास उपलब्ध हो ये जरूरी नहीं है। अतः किसी स्थान विशेष में जिन वस्तुओं का उत्पादन बहुतायत में होता है उसे अन्य स्थानों पर बेचा जाता है। जिन वस्तुओं का उत्पादन कम होता है उसे अन्य स्थानों से खरीदा जाता है। तो जहां पर वो चीज ज्यादा मिलेगी तो वह अगली जगह जहां पर यह कम पड़ रही है तो वहां पर उसका निर्यात किया जाएगा, ठीक है। और यदि यहाँ पर किसी चीज की कमी है तो उसे मंगाया जाएगा। इस प्रकार वस्तुओं का विनिमय व्यापार कहलाता है। इसी को कहते हैं विनिमय व्यापार। अतः कहा जाता है कि अन्य देश या राज्य से वस्तुओं को मंगवाना जो है वह क्या कहलाता है, आयात कहलाता है, और वस्तुओं को अन्य देश या राज्य में भेजना निर्यात कहलाता है। चलिए इस बॉक्स को देख लेते हैं। यह भी जाने, प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग, यह वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कृषि उत्पादों, विशेषकर वे उत्पाद जो शीघ्र ही नष्ट हो जाते हैं, इनको खाद्य पदार्थ के रूप में रूपांतरित किया जाता है, जिससे कि उनका लंबे समय तक उपयोग हो सके। तो प्रसंस्करण यानी कि ये ऐसी प्रक्रिया होती है जिससे कृषि के जो उत्पाद जो कि जल्दी समाप्त होने वाले होते हैं, नष्ट होने वाले होते हैं, उनको क्या किया जाता है, उनको खाद्य पदार्थ के रूप में बदला जाता है, जिससे कि लंबे टाइम तक उसका यूज कर सके। हमारे राज्य में जो वस्तुएं उत्पादित होती हैं, चाहे वो कृषि उत्पाद हो, वनों उत्पाद हो या औद्योगिक उत्पादन, राज्य में एक जगह से दूसरी जगह भेजी जाती हैं। जब व्यापार एक राज्य का अन्य राज्य से व्यापार हो तो यह अंतरराज्यीय व्यापार कहलाता है, ठीक है। तो जब एक राज्य का अन्य राज्य से व्यापार हो, इसे कहेंगे अंतरराज्यीय व्यापार। जब यह व्यापार एक देश का अन्य देश से होगा तो क्या कहा जाएगा, अंतरराष्ट्रीय कहा जाएगा, ठीक है। राज्यों में अंतरराज्यीय व्यापार और अंतरराष्ट्रीय व्यापार एक देश का दूसरे देश के साथ। राजस्थान सरसों एवं ग्वार, अजवाइन, धनिया, मेथी, ईसबगोल ऊन के उत्पादन में अग्रणी है। जीरा व मोटे अनाज, सोयाबीन, दालों, तिलहन, सब्जियों, लहसुन, संतरे, दुग्ध के उत्पादन में भी राज्य का प्रमुख योगदान है। इनमें से कई वस्तुओं को इसी रूप में, कुछ को प्रसंस्कृत रूप में राज्य से बाहर भेजा जाता है। फल, सब्जी, डेयरी उत्पाद का प्रसंस्करण किया जाता है, जिसे आप पैकेट बंद भोजन, पेय पदार्थों के रूप में उपयोग करते हैं। तो इस पैराग्राफ में जो इम्पोर्टेंट लाइन है वो ये है कि राजस्थान में सरसों, ग्वार, अजवाइन, धनिया, मेथी, ईसबगोल और ऊन, ठीक है, इसके उत्पादन में इनके उत्पादन में राजस्थान अग्रणी है। राज्य में मुख्य रूप से ज्वार, बाजरा, तिलहन, कच्चा सूत, खली, संगमरमर, पत्थर, बांस, सरसों का तेल निर्मित सूत राजस्थान से निर्यात किए जाते हैं। इन वस्तुओं का राजस्थान शुद्ध रूप से आपूर्ति करता है, जबकि चावल, मिट्टी के तेल, खनिज तेल, बिजली के सामान, मशीनरी, परिवहन उपकरण आदि का आयात करता है, क्योंकि यहाँ पर इस चीज की कमी होती है। चावल मंगवाया जाता है दूसरे राज्यों से, मिट्टी का तेल, खनिज तेल, बिजली के सामान, मशीनरी, परिवहन, इसका क्या करते हैं हम लोग आयात करते हैं। लेकिन वहीं पर ज्वार, बाजरा, तिलहन, कच्चा सूत, खली, संगमरमर, पत्थर, बांस, सरसों का तेल यहाँ ज्यादा है, सूत ज्यादा है, तो क्या करते हैं इसका हम लोग निर्यात करते हैं। तो ये देखिए कालीन। राजस्थान से कई वस्तुएं दूसरे देशों को निर्यात की जाती हैं, तो दूसरे देश में भी जाती हैं, राज्य में तो जाती ही हैं, दूसरे देश में भी जाती हैं। क्या जाती हैं देखिए दूसरे देश में, तो याद रखना है निर्यात की जाती हैं कपड़ा, जवाहरात, आभूषण, संगमरमर, पत्थर, ग्रेनाइट, अभ्रक, पत्थर की वस्तुएं, ऊन, ऊनी कपड़े, रासायनिक संबंध उत्पाद, हस्तशिल्प, चमड़ा, चर्म उत्पाद, तैयार वस्त्र, अभियांत्रिकी, कृषि, खाद्य उत्पाद, दरियां, कालीन, इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर आदि। इनका क्या करते हैं, निर्यात किया जाता है दूसरे देशों में। तो इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि संगमरमर पत्थर जो है वह राजस्थान का सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है, अभ्रक जो है वह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनका क्या किया जाता है, निर्यात किया जाता है दूसरे देशों में। राज्य कई वस्तुओं के उत्पादन में अग्रणी हैं, यहाँ निर्यात की कई संभावनाएं हैं, इसलिए सरकार ने निर्यात संवर्धन हेतु कई योजनाएं भी लागू की हैं। राज्य स्तरीय निर्यात पुरस्कार योजना के तहत 35 निर्यातकों को पुरस्कृत किया जाता है। राज्य स्तरीय निर्यात पुरस्कार योजना के तहत 35 निर्यातकों को क्या करते हैं, पुरस्कृत करते हैं। निर्यात प्रोत्साहन प्रक्रिया एवं दस्तावेजीकरण पर प्रशिक्षण कार्यक्रम के तहत उद्यमियों को अपना निर्यात व्यापार प्रारंभ करने के लिए दो दिवसीय प्रशिक्षण दिया जाता है। तो ये देखिए लकड़ी की बनी हुई बहुत सुंदर सुंदर वस्तुएं हैं, ये आभूषण हैं जिनका क्या करते हैं, निर्यात करते हैं। इसके अतिरिक्त राज्य सरकार ने कृषि प्रसंस्करण, कृषि व्यवसाय, कृषि निर्यात प्रोत्साहन नीति 2019 का निर्माण किया है, जो राज्य में कृषि प्रसंस्करण, कृषि व्यवसाय, कृषि उत्पादों की निर्यात संभावनाओं को तलाश कर उन अवसरों का लाभ उठाने के प्रावधान करती है। यह नीति राज्य में कृषि उत्पादों के निर्यात हेतु व्यवसायियों को प्रोत्साहन प्रदान करती है। तो यहाँ पर कुछ भी आप लोगों के लिए नोट करने के लिए नहीं है, ये चैप्टर आपका छोटा ही है, complete हो गया है।
चलिए इसकी शब्दावली देख लेते हैं। आयात का अर्थ क्या होता है? वस्तुओं को अन्य देश या राज्य से मंगवाना, खरीदना। निर्यात का अर्थ है वस्तुओं को अन्य देश या राज्य को बेचना। प्रसंस्करण डेफिनेशन हमने पढ़ ली कि कृषि उत्पादकों को जो कि शीघ्र नष्ट हो जाएँ, इनको खाद्य पदार्थों में बदलने की क्या है, एक प्रोसेसिंग है। तो हर बार की तरह हम लोग अभ्यास प्रश्न जरूर करते हैं ताकि हमने अभी ही चैप्टर पढ़ा है तो इसके कितने क्वेश्चन आंसर हम सॉल्व कर पाते हैं ये पता लग जाएगा। राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग बड़े उद्योग की श्रेणी में आता है? को दो तीन बार मैंने इस चीज को आपको अभी याद कराया। घानी तेल, शहद, सूती वस्त्र उद्योग और खादी सिल्क। जब हम चैप्टर पढ़ते हैं तो सोचते हैं कि बहुत ही आसान है, ठीक है, ये तो हमें सब कुछ आता है, लेकिन जब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जब हमें पता लगता है कि वाकई में हमें कितनी चीजें समझ में आई। तो बिल्कुल आंसर होगा सूती वस्त्र उद्योग और घानी तेल, शहद, खादी सिल्क ये सभी लघु उद्योग की श्रेणी में आएँगे। कौन सी वस्तु राजस्थान से निर्यात नहीं की जाती है? तो देखिए क्या-क्या की जाती है। हमने देखा जवाहरात जो है वह किया जाता है, संगमरमर पत्थर जो है वह भी किया जाता है, और ऊन, ऊन से बने जो वस्त्र हैं वह भी किए जाते हैं निर्यात, ठीक है। तो जो नहीं किया जाता है वो यहाँ पर पूछा है, तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा पेट्रोल। ब्यावर में वर्ष अठारह सौ नवासी में डैश की स्थापना की गई थी। तो किसकी स्थापना की गई थी? कमेंट बॉक्स में आप हर बार की तरह इसका आंसर देंगे। सेकंड है, राजस्थान सरकार ने कृषि प्रसंस्करण, कृषि व्यवसाय, कृषि निर्यात प्रोत्साहन नीति का निर्माण कब किया था? तो 2019 में किया था। तो ये क्वेश्चन जो है इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको इस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरूर देना है। ब्यावर में वर्ष अठारह सौ नवासी में डैश की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जो है वो आपको देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.